हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं? आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही चटपटी सी chicken yakhni pulao, जो बहुत ही लजीज बनती है। एक बार इस तरह से आप बना लेंगे ना तो मज़ा आ जाएगा। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। वीडियो मेरी स्टेप बाय स्टेप पूरी देखिएगा। इधर मैंने 700 ग्राम चिकन ले लिया है, ये देखिए, और अच्छे से वॉश करके मैंने इसे चाकू से बड़ी पीसों पे कट लगा लिया है। तो चलिए अब कुछ मसाले देख लेते हैं हम इसके। सौंफ ले लिया है एक टीस्पून, खड़ी धनिया ले लिया दो टीस्पून और खड़ी लाल मिर्च लिया चार से पाँच, तेज़पत्ता ले लिया दो से तीन और लौंग तीन ले लिया, दालचीनी एक इंच टुकड़ा ले लिया है। अब ये मैंने चावल के मसाले लिया है, जीरा एक से दो टीस्पून, काली मिर्च हाफ टी स्पून, दालचीनी एक इंच, हरी इलायची चार से पाँच और बादियान का फूल लिया दो, बड़ी इलायची एक, तेज़पत्ता एक से दो। और ये मैंने प्याज ले लिया है, लहसुन और अदरक। ये खुशबू का मसाला है, छोटी इलायची, जायफल और जावित्री। हाफ लीटर से थोड़ा ज़्यादा पानी मैंने ले लिया है। गैस की फ्लेम ऑन करके मैंने चढ़ा दिया था, पानी मेरा गर्म हो गया है। तो अब इसमें हम सारे मसालों को डाल देंगे, चावल वाले मसालों को हम नहीं डालेंगे। अब इसमें हम नमक डाल देंगे दो से तीन टीस्पून। आगे कम पड़ेगा नमक तो हम आगे ऐड करेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे चिकन। चिकन को हमें फिफ्टी परसेंट तक इसमें कुक करना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं करना है क्योंकि हमें अभी चावल को, चावल के साथ भी कुक करना है चिकन को। तो एक बार इसको हम मिला लेंगे और पाँच से छः मिनट हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे कुक करेंगे। अब इसे हम कवर कर देंगे। तो ये देखिए पाँच से छः मिनट हो गया है, चिकन मेरा फिफ्टी परसेंट तक हो गया है। अब एक एक पीस कर कर हम इसके निकाल लेंगे चिकन को। बहुत इजी तरीका है, इस तरह से आप बनाएंगे ना तो मज़ा आ जाएगा। आप चाहें तो अगर आपको लग रहा है तो आप पोटली बनाकर भी डाल सकते हैं। अब देखिए चिकन की सारी पीसों को हम निकाल लिया है। अब इसके पानी को हम छान लेंगे। तो चलिए एक इधर बाउल में मैंने स्टेनर रख लिया है और उसमें हम पानी को छान लेंगे, जिससे जो हमारे मसाले हमने डाले थे वो ऊपर निकल आएंगे। जो पानी में गिर गया उसको भी हम निकाल लेंगे और इस तरह से हम दबा दबा के सारे मसाले को के फ्लेवर को पानी में कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से दबा दबा कर इसके सारे मसाले के फ्लेवर को हम निकाल लेंगे, क्योंकि मसाले हमारे बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। तो पानी हमारा निकल गया है। अब इधर मैंने एक पैन चढ़ा दिया, उसमें डाल देंगे hundred M L oil, cooking oil मैंने डाला है। अब इसमें हम डाल देंगे जो चावल के मसाले मैंने लिया था उसको डाल देंगे। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे हम। अब इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक टीस्पून। अब इसे हम चलाएंगे।
आप चाहें तो इसमें दही भी डाल सकते हैं, मैंने दही नहीं ऐड किया है। अदरक लहसुन मेरा भुन गया है। अब इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो ये मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ले लिया था। अब प्याज को हम फ्राई कर लेंगे, गोल्डन फ्राई करेंगे हम इसे। तो ये देखिए प्याज हमारी फ्राई हो गई। अब इसमें से थोड़ी प्याज हम निकाल लेंगे ऊपर से गार्निशिंग के लिए। अब इसमें हम डाल देंगे चिकन। चिकन को एक से दो मिनट हमें फ्राई करना है। सात से आठ डाल देंगे हरी मिर्ची। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक मिर्च डालिएगा, लेकिन हरी मिर्च का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसमें। तो चिकन को हमने फ्राई कर लिया है, ये देखिए। बस एक से दो मिनट हमें इसे करना है हाई फ्लेम पे। अब इसमें हमने जो पानी निकाला था मसालों वाला, वो हम डाल देंगे इसमें। अब पानी में हम एक बॉयल आने देंगे। ये मैंने बासमती चावल ले लिया है, इसको मैंने आधा घंटे पहले भिगा दिया था। बहुत ज़्यादा हमें इसको नहीं भिगाना होता है, बस 25 से 30 मिनट पहले हमने भिगाया था इसे। तो चावल को अब इसमें हम ऐड कर देंगे। थोड़ा पानी मुझे कम लग रहा था तो डाल दिया है, पानी गर्म डालिएगा। एक बार अच्छे से हम इस तरह से मिला लेंगे इसको। खुशबू का मसाला भी मैंने इसमें ऐड कर दिया था, दिखा नहीं पाए हैं, थोड़ा सा बचा लिया है बाद में ऊपर से डालने के लिए। अब इसमें हम नमक डाल देंगे दो टीस्पून। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक डालिएगा। अब लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसे छः से सात मिनट लगेगा इसको कुक करने में। तो अब इसे हम कवर कर देंगे, थोड़ा सा हम खुला रखेंगे क्योंकि पानी बॉयल होके गिरने लगेगा। तो ये देखिए पानी मेरा सूख गया है और ये देखिए इसमें चावल भी बिल्कुल खिला खिला सा बन गया है।
ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, चावल हमारा गल गया है, बस थोड़ी सी कनी बाकी है। तो जिसे हम दम पे रख के करेंगे तो इसे हम कर दम पे कर देंगे, गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और इसे हम चार से पाँच मिनट लो फ्लेम पे हम इसे कुक करेंगे। तो ये देखिए चार से पाँच मिनट हो गया, ये चावल हमारा बिल्कुल खिल गया है और चावल बिल्कुल रेडी भी हो गया। अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे, इससे ज़्यादा हमें नहीं करना है। अब इसमें हम कुछ फूड कलर थोड़ा सा डाल देंगे, अगर आपको पसंद हो तो डालिएगा। थोड़ा सा केवड़ा वाटर डाल देंगे और जो प्याज मैंने बचाया था उसको भी हम डाल देंगे इसमें। बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही, बहुत ज़बरदस्त बनी है। तो ये देखिए yakhni pulao मेरी रेडी हो गई है। अब इसे हम कवर कर देंगे, दस मिनट बाद इसको हम सर्व करेंगे। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त मेरी yakhni pulao बनकर तैयार हुई है, बहुत ही मज़ेदार है। आप इसे सादी भी खा सकते हैं या आप चिकन मटन के सालन के साथ भी खा सकते हैं। तो पहले हम आपको चख कर बताते हैं। वाह ज़बरदस्त बनी है। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी, इसे बनाइए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। नए हैं तो Sabscribe कर दीजिएगा, Like Share करना मत भूलिएगा। Thank you.